नमस्कार, आज हम लोग farmplanning के बारे में पढ़ेंगे जो कि जीएस पेपर वन का टॉपिक है। और next, what is farmplanning? farmplanning क्या होता है? प्लानिंग, आप सोचिए प्लानिंग क्या हो सकता है। प्लानिंग कोई भी चीज़ हम लोग एडवांस में कोई भी चीज़ डिसीजन लेने के पहले जो एडवांस में सोचते हैं वह है प्लानिंग प्रोसेस। तो farmplanning क्या है? डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है रिगार्डिंग टू ऑर्गेनाइजेशन और operation of a farm business to get maximum profit and return of a farm business. हम फार्म में जो भी एक्टिविटी करेंगे उसमें जो भी जितने भी तरह की एक्टिविटी करेंगे उसके लिए हम लोग एडवांस में कोई डिसीजन लेना कि ये इम्प्लीमेंट यूज़ करेंगे, यहाँ से हम लोन लेंगे, यहाँ से क्रेडिट सप्लाई करेंगे, ये सारा प्रोसेस जो होता है टोटल प्रोसेस ये सारा farmplanning में आता है। इसके ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं? इसके मेनली तीन ऑब्जेक्टिव हैं। पहला ऑब्जेक्टिव है कि मैक्सिमम प्रॉफिट हो जाना, दूसरा है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करना, तीसरा है यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्स। अब एडवांटेज क्या क्या है? Careful examination of existing resource and their allocation. दूसरा है क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन। क्रॉप डाइवर्सिफाई हो जाएगा क्योंकि जब हम प्लान करेंगे तो हम एक ही प्लान, एक ही क्रॉप को लेकर तो प्लान नहीं करेंगे, हो सकता है हम दो तीन क्रॉप लेके प्लान करें मल्टीपल क्रॉपिंग पे। एडॉप्शन ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी, पुरानी टेक्नोलॉजी जिसके, जिससे हमें कम आउट, कम आउटपुट मिलता था, अब हम उसके बजाय नई टेक्नोलॉजी को यूज करेंगे। Focus on variety selection and adoption of new practice. अब वेराइटल सिलेक्शन में हम कैसे वैरायटी लेंगे? शॉर्ट ड्यूरेशन लेंगे और इंसेक्ट पेस्ट रेजिस्टेंट वैरायटी लेंगे। और एडॉप्शन ऑफ न्यू प्रैक्टिस, जो भी नए प्रैक्टिस होगा, होगा उसको हम लोग फॉलो करेंगे, चाहे वीडिंग के लिए जो भी नया प्रैक्टिस हो, चाहे ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन के लिए जो भी पैरामीटर्स हो, उस तरह के जो भी प्रैक्टिस हैं। तो अब हम ये देखते हैं कि क्या-क्या प्रोसेस के farmplanning प्रोसेस में क्या-क्या करना पड़ता है। एक तरफ से उसके एक फ्लो चार्ट को देखेंगे कि कैसे कैसे क्या करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, existing of assessment of existing resource, मतलब हम ये, ये एसेस करेंगे कि हमारे पास कौन-कौन से रिसोर्स हैं, जैसे लैंड, लेबर, कैपिटल और इंटरप्राइज। ये सारे हमारे कितने हैं, मतलब कितने एरिया में क्रॉप को ग्रो करना है, उसके हिसाब से हमारे पास कितने लेबर हैं, उसका हमको कितना इन्वेस्ट करना है, और इंटरप्राइज मतलब उसका मार्केटिंग पर्पस क्या होगा। दूसरे में हम करेंगे प्रिपरेशन ऑफ फार्म मैप। पूरे फार्म का एक मैप बनाएंगे कि यहाँ पे हमारा ट्यूबवेल होगा, यहाँ पे हमारा रोड होगा, यहाँ पे हमारे फार्म हट होंगे। नेक्स्ट में होगा list out risk to production of farm. क्या क्या हम लोग, अ, अ, रिस्क हो सकते हैं फार्मिंग के प्रोसेस में। तो पहला रिस्क तो ये हो सकता है कि जैसे क्लाइमेट चेंज हो गया, या फिर रेनफॉल पैटर्न हो गया, या एक्सेसिव रेन हो गया, ड्रेनेज की समस्या है, और इंसेक्ट पेस्ट अटैक हो गया, ये सारे रिस्क हमें आते हैं। फोर्थ में आएगा estimate technical coefficient of different enterprises. जो भी हम टेक्निकल कोएफिशिएंट मतलब जो भी फार्म इम्प्लीमेंट यूज़ करेंगे उसका क्या आ, किस रेशियो में हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ रहा है और किस रेशियो में हमारा प्रॉफिट आ रहा है, इसको हम लोग टेक्निकल कोफिशिएंट के थ्रू एसेस करेंगे। फिर प्रिपेयर इंटरप्राइज प्रॉफिटेबिलिटी चार्ट, फिर हम लोग ये देखेंगे कि हर इंटरप्राइज, जितने भी इंटरप्राइज लिए हैं उसमें पहले हम क्या यूज़ करते थे, अब क्या यूज़ करते थे, तो पहले और अब में कितना बदलाव देखने को मिल रहा है। फिर आइडेंटिफाई करेंगे वीकनेस ऑफ फार्म प्लान। अब ऐसा तो कोई हो नहीं सकता कोई फार्म प्लान जिसमें कोई वीकनेस ना हो, तो उस फार्म प्लान की मैक्सिमम वीकनेस को हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे कि हाँ ये ये वीकनेस हैं। उसके बाद हम लोग ये करेंगे कि prepare an analysis of alternate plan. Alternate plan के बारे में सोचेंगे। अल्टरनेट प्लान कैसा होगा कि मान के चलिए ये प्लान किसी कारण से फेल हो गया तो हम अल्टरनेट कौन सा प्लान ले सकते हैं। जैसे देखिए मान के चलिए हमारे चार महीने का कोई ड्यूरेशन का कोई क्रॉप है, उसके लिए हमने farmplanning किया। हो सकता है कि पहले पहले सीज़न में या दूसरे सीज़न में रिस्क असेसमेंट के हिसाब से हम लोग देख रहे हैं कि इस समय मोस्ट प्रोबेबल चांस अगर ख़राब होगा तो इसी दो महीने के बाद ख़राब होगा, तो उस समय से अल्टरनेट प्लान या फिर बीच में हम क्या कर सकते हैं और जो अल्टरनेट प्लान हो, और फाइनली इम्प्लीमेंटेशन ऑफ प्लानिंग, और फाइनली हम लोग प्लान को इम्प्लीमेंट कर देंगे। करेक्टरिस्टिक क्या है, प्लान कैसा होना चाहिए, वेल रिटर्न होना चाहिए, पूरा ऑन पेपर होना चाहिए, फ्लेक्सिबल अप्रोच होना चाहिए, मतलब सिचुएशनल होना चाहिए, अभी जैसा है फिर कल को अगर सिचुएशन चेंज हो गई, मार्केट डिमांड चेंज हो गई तो उसको थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं। इफ़िशियंट यूज ऑफ रिसोर्स जैसे आई I N M है, I P M है, ये सारी रिस्क को एसेस करेंगे, फार्म क्रॉप इंश्योरेंस जैसे करवा लें पहले से ही। Utilization of farmer knowledge and skill, farmers के लोकल नॉलेज और स्किल को भी हम लोग यूज कर सकते हैं। डेवलप्ड एग्रीकल्चर मार्केटिंग सिस्टम, या तो A P M M C मंडी में ही, या फिर ई नाम, या फिर हम लोग क्या कर सकते हैं कि हम लोग ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग भी कर सकते हैं। रीपेमेंट ऑफ क्रेडिट, अब जब हम लोग प्लानिंग कर लिए तो क्या करेंगे, अब हम लोग कैसे रीपेमेंट करेंगे। और use of advance technology, technology जो नए नए टेक्नोलॉजी हैं जिससे कि हमारा कॉस्ट कम पड़ जाए, ये सारी चीज़ों पे हम ध्यान देंगे। अब इसके बाद हम लोग, मैं एक बार इसके पहले ही बता चुका हूँ, आज मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ कि जो आपका जो आंसर राइटिंग प्रोसेस होगा वो आपको इस फॉर्मेट में लिखना है, इसी पेज के चारों जो हैं इसके अंदर में लिखना है। आपको वन टू थ्री फोर जो भी नंबरिंग करना है, जो भी करना है, ये सब इसके अंदर करना है। अगर आप इसके बाहर करेंगे तो आपके मार्क्स कट जाएंगे या निगेटिव मार्किंग होगा। और दूसरी चीज़, हमें वर्ड लिमिट पे ध्यान देना है, ऐसा नहीं कि आप लिखे जा रहे हैं। और मैं आप लोग का एक और क्वेश्चन था कि आप ये ये ट्रायंगल और ये चार्ट वगैरह क्यों क्यों बनाते हैं। देखिए, जो आपका कॉपी चेक करेगा वो तो फोर्टी फोर्टी फाइव ईयर्स का होगा, और वो चाहते हैं कि आप क्रिप्स पॉइंट को ईज़िली उसको दिखा दें। वो जितना आसानी से कॉपी चेक मतलब उसको दिखेगा वो उतना अच्छे मार्क्स देंगे। और उनके पास पचास कॉपियाँ, सौ कॉपियाँ एक साथ पड़ी होती हैं, तो वो आपको अच्छा नंबर क्यों दे? उसके लिए आपको डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन करना होगा, आपको क्रिप्स देना पड़ेगा वो डेढ़ सौ वर्ड में, दो सौ वर्ड में। इसलिए तो क्वेश्चन काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड पूछा जाता है और उसमें ही आपको अपने आप को सारे पॉइंट को कवर करना है और रिप्रेजेंट करना है। तो ये तो आप लॉन्ग राइटिंग मतलब लॉन्ग में आप लिखने जाएंगे एक टॉपिक पे तो आप एक ही लाइन को लिखते लिखते एक ही टॉपिक को ख़त्म कर देंगे, ऐसा नहीं होता है। उसमें एक क्वेश्चन के भी बाद सब पार्ट, उसके भी सब पार्ट होते हैं। तो इसलिए आप लोग इसमें प्रैक्टिस कीजिए, राइटिंग प्रैक्टिस मोर इंपॉर्टेंट है। Thank you, thank you so much.